Hello guys, good morning. Last video को कंटिन्यू करके आज और अभी मैं आपको सिखाने वाला हूँ sum of prime number up to twenty. ठीक है, मैं यहाँ लिख देता हूँ sum of prime number up to twenty. ठीक है, हमें क्या करना है, प्राइम नंबर को ढूंढना है, कहां तक है, सम करना है कितने तक है, ट्वेंटी तक है। साथ ही साथ यहां पे लिखा है verify is it A P or not. ठीक है, पहले वेरिफिकेशन करेंगे then हम फाइंड करेंगे। ठीक है, प्राइम नंबर क्या होता है, ऐसा नंबर जिसकी शुरुआत दो से हो और वो खुद के टेबल में आता हो, या तो वो किससे आता हो, डिवीजन वन से। तो टू है, थ्री है, फाइव है, सेवन है, नाइन है क्या, नहीं है, then eleven up to last term से आते ट्वेंटी है क्या प्राइम नंबर, नहीं तो कितना है नाइनटीन। ठीक है, लिख दिया हमने। इसे क्या बोल देंगे हम, ए वन, ए वन मतलब पहला टर्म, ये A two, A three, A four और ये ए एन लिख दिया हमने इसे। अब पहले हम इसे वेरीफाई करेंगे is it A P और नॉट. ठीक है, तभी हम फार्मूला लगा सकते हैं A.P का। तो क्या कर देंगे हम, D equal to A two minus A one, A three minus A two, A four minus A three, A five minus A four, इसे मान लेते ए फाइव। ठीक है, वैल्यूज पुट कर देते हैं। A two minus A one मतलब three minus two, A three minus A two क्या आ जाएगा five minus three, then A four minus seven minus five, then eleven minus seven. ठीक है, निकालते हैं वैल्यू कितना आ गया, ये वन, ये टू, ये टू, then ये फोर। क्या इसके सारे वैल्यू सेम आ रहे हैं? क्या ये कॉमन डिफरेंस कॉमन है? नहीं है, मतलब it is not an A P. लिख दूंगा it is not an A P. ये जो सीक्वेंस है ये फॉलो नहीं कर रहा है अरिथमेटिक प्रोग्रेशन को, therefore by this method it can't be solved. ध्यान रखना ये मेथड से सॉल्व नहीं हो सकता। जो हम बोल रहे हैं कि इजी मेथड से हम सॉल्व करेंगे, हमें फिर क्या करना पड़ेगा, फॉर्मूला बिल्कुल सबको प्लस प्लस ही करना पड़ेगा जो यूजुअल मेथड है हमारे। बट ये A.P नहीं है, ये आपको पता रहना चाहिए, और ये A.P के फॉर्मूले से सॉल्व नहीं होगा। देखिए पेपर जो है क्वेश्चन पेपर आप उसमें छुड़ाओगे तो काफी हार्ड नहीं होता, बट हमारी सोच है कि वो क्या है, हार्ड कर देती है। ठीक है, तो कोई भी क्वेश्चन को पहले अच्छे से सोचिए, समझिए, then he solve करना। नहीं तो कई बार लिखा रहता कि फाइंड करो तो हम फॉर्मूला पुट करके निकाल भी लेते हैं, बट पहले ये तो पता करो कि वो A.P है या नहीं, ध्यान रहेगा ऐसा। ठीक है, तो हर क्वेश्चन के ऊपर पहले सोचिए then solve करिए। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा sum of composite number up to twenty. तब तक कीजिए मेरा वेट। Thank you everyone.